सब्सक्राइब करें हमारे आयरवेदी कुप चार्च चनल को और बेल आइकन को दबा दे हमारे नए अपडेट पानी के लिए नमस्कर दोस्तों स्वागत है आपका हमारे आयरवेदी कुप चार्च चनल में दोस्तो आज हम आपको बताने वाले हैं Mankind Company दोरा बनाई गई दवा कब्ज एंड के बारे में जीहां दोस्तो आज हम विस्तार से जानेंगे इसके लाप क्या-क्या है इसकी घटक क्या-क्या है और इसे किस परिशिती में हमने उपयोग करना है जीहां दोस्तो दोस्तो कब्ज जो है हमारे शरीर के लिए बहुत ही हानी कारक है जीहां दोस्तो जैसा कि आपको पता ही होगा कब्ज होने की कारण सौच सुबा में खुल के नहीं आता है जिससे हमें कही तरह के समस्याओं का सामना करना पड़ता है जैसे कि कीसी भी टाइम सौच का आना या फिर सौच जाते समय जब सौच सुखा हुआ आये या जवरदस्ती जाये तो सौच करते समय दर्द महसूस होना या फिर जाला दिनों तक कब्ज रहना ये कारण दोस्तो बवाशीर का शिकायत भी हम लोगो हो जाता है सबसे बड़ी बात है दोस्तो अगर आपका पेट साफ नहीं होगा तो दिन भार गैस बनना रहेगा सीने में जलन गैस बनने से सर में दर्द या फिर पेट का भारी रहना या फिर भूग की कमी या फिर इसी कारण अक्सर जोड़ों में दर्द भी हो जाये करता है जिया दोस्तो गैस का फैलाव पूरे शरीर में होने के बाद अक्सर हमें दर्द का सामना भी करना पड़ता है तो दोस्तो इसी का निदान करने के लिए हमें चाहिए कि हम अपने पेट को साफ रखे जिया दोस्तो पेट को साफ रखने में ही mankind द्वारक बनाए गई ये दवा comes and बहुत ये अच्छा लाग पहुचाती है दोस्तो अगर इसके हम price की बात करें तो मातर इसकी 50 रुपिक कीमत है जिया दोस्तो कीमत इसी पर जादा नहीं है बहुत ही कम कीमत है इसकी इसके घटक की अगर बात करें तो इसमें सेना इसपाबूला, कला नमक, अजवायन त्रिफला, सेंधा नमक अमलताश, यस्टिमदू हरितकी, सौफ, जीरा रोज स्वरजी कसला, निसोथ सोन्ट, कैस्टर ओइल पुदीना, इत्यादी का मिशन है, दोस्तो तो चलिए देखते हैं इसमें कैसी दवा है दोस्तो इसकी जो दवा है ग्रेनुलस के रूप में है जी यहां दोस्तो आप देख सकते हैं इसका स्वाग भी खाने में कोई बुरा नहीं है इसकी सेवन विदे की बात करें तो एक से दो चमच फाग कर उपड़ से गरम पानी पी ले जी हां दोस्तो जिन व्यक्ति को कब ज्यादा है वो दो चमच ले जिनको कब जी नॉर्मल है वो एक चमच ले ध्यान रखे दोस्तो ठंडे पानी से इसे ना ले गरम पानी से दोने से ये ज्यादाला पहुचाती है दोस्तो इसका इस्तिमाल जरूर करें इसका बहुत अच्छा रिजल्ट है और अपने पेट को साफ रखें ताकि आप आने वाली कई मिमारियों से अपना बचाव कर सके और अपने शरीट को स्फूर्ती दायक एवंचूस्त बनाया रखे क्योंकि आपको पता ही है जब पेट आपका साफ नहीं रहेगा तो आलस और काम करने में भी आपको मन नहीं लगेगा तो दोस्तों जानकार अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करना ना भूले धन्यवाद